राश्विय राजधानी दिल्ली में कोरोना केसों का नीचे जाने का सिलसिला लगातार चारी है आज करेसे केस बढ़े हैं लेकिन ज्यादा नहीं दिल्ली में आज शुकरवार को कोरोना वाइरस संक्रमन के 523 नए मामले सामने आए और इस महामारी से 50 और लोगों की जान चली गई स्वास्थी विभाग के मताबिक संक्रमन दर 0.68 प्रतिशत रही कल कोरोना वाइरस संक्रमन के 487 नए मामले सामने आए थे ये लगातार पाचवा दिन है जब राश्ट्री राजधानी में संक्रमन की दर एक प्रतिशत से कम दर्श की गई है अपरेल के महीने में दिल्ली में संक्रमन की दर 36 प्रतिशत तक पहुँच गई थी बीस अपरेल को कोरोना वाइरस संक्रमन के रिकॉर्ड 28,000 से अधिक नए मामले सामने आये थे दिल्ली में अब तक 14,449 लोग कोरोना से संक्रमित हुए है और इन में से 13,95,892 मरीज ठीक हुए है और 24,497 मरीजों की मौत हुई है इस समय 8,060 मरीजों का इलाज चल रहा है कोरोना वाइरस और कोरोना वाइक्सीन से जुड़ी हर महत्वपून खबरों से हमेशा अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए